तो दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि भारत रशिया द्वारा ज्वाइंटली तैयार की जाने वाली ब्रह्मोस मिसाइल एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है और ये अपनी कैटेगरी की नंबर वन मिसाइल है और न केवल आज बल्कि पिछले 20 सालों से ये अपने सिर पर ये ताज लिए हुए घूम रही है। यानी नंबर वन की पोजीशन से आज तक ब्रह्मोस मिसाइल को हटा देने वाला कोई भी ऑप्शन आपको मार्केट में दूसरा उपलब्ध नहीं होगा। इवन जो इसकी पेरेंट मिसाइल है जिसके आधार पर इसका डेवलपमेंट किया गया है, यानी पी एट हंड्रेड ऑनिक्स मिसाइल, उससे भी ये कई मामलों में सुपीरियर है। अगर आपको इसका बेहतरीन ऑप्शन चाहिए तो एक ही ऑप्शन हो सकता है इस समय कि आप हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल डेवलप करें। और स्पेशली अगर इसके एंटीशिप वेरिएंट की बात की जाए तो 20 सालों से वो भी नंबर वन है, ऐसा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। और अगर इसके खौफ की बात की जाए तो मैं आपको बता दूं कि नेटो संगठन ने इसे स्पेशली वीडो मेकर का नाम दिया है। चाइना पिछले 20 सालों से ही इसे काउंटर करने की कोशिश कर रहा है, आज तक नहीं कर पाया। रिसेंटली पाकिस्तान में जो मिसफायर हुई थी ब्रह्मोस, हम सभी लोगों ने देखा कि चाइनीज एयर डिफेंस सिस्टम इस मिसाइल को देख तक नहीं पाए, रोकना तो दूर की बात।
कुछ मुंह में घुसेड़ा, उसके बाद गले को उधेड़ के नाक से बाहर निकाला, उसके बाद मेरी बत्ती गुल हो गई।
और समय समय पर इस बात की जानकारियां सामने निकल कर आती रही है कि एस फोर हंड्रेड जैसे एयर डिफेंस सिस्टम भी इसे रोक नहीं सकते। इवन बताते हुए शर्म लग रही है, लेकिन फिर भी बताना जरूरी है कि पिछले 20 सालों से इसके ऊपर काम किया जा रहा है, लेकिन इसके 90% तक कलपुर्जे और स्पेयर पार्ट तैयार करने में भारत को भी 20 सालों का समय लग गया। अब इसको लेकर कुछ नई जानकारियां और कुछ नए विश्लेषण निकलकर सामने आए हैं। एक खुलासे के बारे में तो आपने रिसेंटली सुनी लिया होगा शायद कि ब्रह्मोस मिसाइल जिस तरह से आज कहा जाता है कि दुनिया भर में 45 से ज्यादा देश ऐसे हैं जो इसे खरीदना चाहते हैं, और हम लोग देख भी पा रहे हैं बीच में पॉलिटिक्स आ जाती है और कुछ देश खरीद नहीं पाते हैं, लेकिन खरीदना सभी चाहते हैं। लेकिन कहीं चाइना को हर्ट ना हो जाए, कहीं चाइना के दुश्मनों के पास ये ताकत ना चली जाए, इस वजह से हमारी पुरानी गवर्नमेंट्स ने इसको लेकर कोई एक्सपोर्ट पॉलिसी तक नहीं बनाई। वर्ष 2016 के बाद ये बनी और देखिए उसके तत्काल बाद फिलीपींस इसका पहला ग्राहक बन गया और चाइना के आसपास के सारे पड़ोसी अब इसको खरीदने के लिए भारत का दरवाजा खटखटा रहे हैं। यानी ये मिसाइल आज से 10 साल पहले ही एक्सपोर्ट हो चुकी होती, लेकिन हमारी गवर्नमेंट्स उसे बेचना ही नहीं चाहती थी, बेचने के लिए एक्सपोर्ट पॉलिसी तक नहीं बनाई और शायद जानबूझकर ताकि चाइना को हर्ट ना हो जाए। इसके अतिरिक्त दोस्तों अब दुनिया भर के अंदर एक रेस शुरू हो चुकी है और वो रेस इस बात की कि इस मिसाइल के अल्टर के तौर पर कोई दूसरी मिसाइल तैयार की जाए, जिसमें कई बड़े-बड़े देशों के नाम निकलकर सामने आ रहे हैं। और इसी तर्जों पर बताया जा रहा है कि कोन्सबर्ग एंड एरोस्पेस लिमिटेड जो कि नॉर्वे की कंपनी है, इसके अलावा कुछ जर्मन कंपनियां, एमबीडीए, डॉयचलैंड एंड डाइहल डिफेंस के बीच में भी एक समझौता साइन हुआ है, जिसके तहत ये लोग सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल तैयार कर रहे हैं, जो कि ब्रह्मोस के अल्टर के तौर पर देखी जा रही है। इन्होंने अपने नए प्रोजेक्ट यानी नई जो सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल इनके द्वारा तैयार की जाएगी, इसको नाम दिया गया है थ्री एस एम टाइफिंग, जो कि सुपरसोनिक एंटीशिप क्रूज मिसाइल होगी। इसके अलावा दूसरी नकली ब्रह्मोस की बात की जाए तो दक्षिण कोरिया द्वारा भी एयर लॉन्च एंटीशिप मिसाइल बनाने की तैयारियां शुरू कर दी गई है। इस मिसाइल की खासियत बताई जा रही है कि ये 300 किलोमीटर की रेंज देगी।
इसके अलावा 2.5 मैक की स्पीड रखेगी और वर्ष 2025 तक इसके टेस्ट पॉसिबल बताए जा रहे हैं। इसके अलावा जापान की बात की जाए तो जापान द्वारा भी एक सुपरसोनिक एंटीशिप मिसाइल के ऊपर काम किया जा रहा है, जिसे नाम दिया गया है A S M three A. ये थ्री मैक के आसपास की स्पीड देगी और 400 किलोमीटर तक की रेंज देगी और इसे भी वर्ष 2025 तक ऑपरेशनल कर दिया जाएगा, इस बात की जानकारी निकलकर सामने आई है। इसके अलावा फ्रांस और ब्रिटेन की बात की जाए, जिनके पास पहले ही काफी तरह की क्रूज मिसाइल्स मौजूद है, लेकिन वो भी एक साथ मिलकर एक सबसोनिक और एक सुपरसोनिक दोनों ही तरह की एंटीशिप क्रूज मिसाइल को तैयार करने के लिए ज्वाइंटली काम कर रहे हैं, जो कि वर्ष 2030 तक ऑपरेशनल हो सकती है। तो कहने का मतलब दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में ब्रह्मोस की तरह ही मिसाइलें तैयार करने के लिए कवायदें शुरू कर दी गई है। और इसके पीछे अगर सबसे बड़ा कारण देखा जाए तो वो ये है कि दुश्मनों की नेवी को आप पल भर के अंदर डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। देखिए, इसके लिए दो एग्जाम्पल हमारे सामने बिल्कुल पड़े हुए हैं। एक तो फिलीपींस का ले लीजिए। फिलीपींस के लिए सबसे खतरनाक चाइनीज नेवी थी, तो चाइनीज नेवी की बराबरी तो फिलीपींस नहीं कर सकता। इस वजह से एंटीशिप ब्रह्मोस मिसाइलें खरीद कर वो चाइनीज नेवी को एक बहुत बड़ा डेंट पहुंचा सकता है। चाइना के बिलियंस ऑफ डॉलर्स के वॉरशिप्स वो चुटकियों में तबाह कर सकता है। इस वजह से उसने ब्रह्मोस मिसाइलें खरीदी। भारत खुद भी इसी स्ट्रेटेजी के ऊपर काम कर रहा है चाइना के अगेंस्ट। इसके साथ साथ रिसेंटली हम लोगों ने एक वीडियो में डिस्कस किया था कि ग्रीस की नेवी भी कुछ इसी तरह की इच्छा रखती है। वो भी टर्किश नेवी के बढ़ते प्रभुत्व और बढ़ते वेसल्स के नंबर्स को काउंटर करने के लिए भारत की एंटीशिप मिसाइलें चाहती है, क्योंकि टर्किश नेवी की बराबरी करने में काफी समय भी लग सकता है और उतने ही वॉरशिप तैयार करने में काफी खर्च भी करना पड़ सकता है। तो उससे अच्छा ये है कि वो एंटीशिप ब्रह्मोस मिसाइलें खरीद ले और उसके माध्यम से युद्ध की परिस्थिति में टर्किश नेवी के वॉरशिप्स को डिस्ट्रॉय कर दे, ताकि मामला बराबरी पर आ जाए। तो अगर आप दुश्मन की बराबरी नहीं कर सकते हैं तो दुश्मन को भी इतना डेंट पहुंचा दीजिए कि आप अपने आप उसके बराबर आ जाएं। तो इस काम को करने में सुपरसोनिक एंटीशिप मिसाइल आपको बहुत बड़ा सहयोग दे सकती है, बशर्ते आपकी मिसाइल के अंदर वैसी कैपेबिलिटीज हो जैसी कि ब्रह्मोस के अंदर है। पिन पॉइंट एक्यूरेसी यहाँ पर मैटर करती है। आपको क्या लगता है, क्या ये दुनिया भर के देश ब्रह्मोस जैसी मिसाइल एक्चुअली बना सकते हैं या फिर नहीं? नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।